महाराष्ट्र के मुंबई से एक बेहद ही हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। यहाँ एक युवक ने पहले शादीशुदा बैंक मैनेजर गर्लफ्रेंड का बर्थडे जोर शोर से मनाया और फिर उसकी गला घोंटकर बेरहमी से हत्या कर दी। महिला अपने पति से तलाक लेकर अलग रह रही थी। पुलिस ने आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया है। दरअसल मामला नवी मुंबई का है। यहाँ सायन में गैराज में काम करने वाले सोहेब शेख का खुद से 11 साल बड़ी अमित कौर से प्रेम प्रसंग चल रहा था। अमित कौर नवी मुंबई के जुमई नगर में स्थित एक बैंक में मैनेजर थी और सायन कोलीवाड़ा में अपनी मां और छोटी बेटी के साथ रहती थी। रोजाना सायन कोलीवाड़ा से जुनई नगर की बैंक में आना जाना उसका होता था। तीन महीने पहले सोशल मीडिया के जरिए उसकी पहचान सोहेब कलाम शेख से हो गई। दोनों के बीच प्रेम प्रसंग चलने लगा। 8 जनवरी को अमित कौर का जन्मदिन था। इस दौरान अमित कौर को लेकर सोहेब नवी मुंबई के एक लॉन्ज में पहुंचा। पहले उसने अमित कौर का बर्थडे सेलिब्रेट किया और इसके बाद अमित की गला घोंटकर हत्या कर दी। बाद में वो लॉन्ज छोड़कर वापस अपने रिश्तेदार के गैरेज में चला गया, जहां वो काम करता था। साकीनाका पुलिस की जांच में सामने आई कि सोहेब शेख और अमित कौर के बीच सितंबर 2023 से प्रेम प्रसंग चल रहा था। इस बीच सोहेब को शक था कि उसकी प्रेमिका का कहीं और भी चक्कर चल रहा है। इसी शक की वजह से उसने प्रेमिका अमित कौर की जान ले ली। साकीनाका पुलिस का कहना है कि पहले उसे अमित कौर के दोस्त सोहेब के बारे में पता चला था। बाद में देखने में आया कि सोहेब का रवैया बदल गया। पुलिस ने उसे हिरासत में लिया और पूछताछ की तो हत्या की गुत्थी सुलझ गई। साकीनाका पुलिस ने नवी मुंबई पुलिस से बात की और अन्य जानकारी जुटाई गई। जांच में सामने आया कि अमित कौर और सोहेब एक लॉन्ज में रुके हुए थे। उस जगह जाकर छानबीन की गई तो अमित कौर की लाश बेड पर पड़ी थी। पुलिस का कहना है कि आरोपी पर हत्या की एफआईआर दर्ज कर ली गई है और अब नवी मुंबई पुलिस आरोपी से पूछताछ करने में जुटी हुई है।